अर्ज किया है भैया, ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हरा के जड़ दिया हो जैसे एक चांटा।
इरशाद। आई है, है ये वायलेंट।
नहीं नहीं, हाइपोथेटिकल चांटा।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है,
तो ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हरा कर जैसे जड़ दिया हो एक करारा चांटा।
हाँ हाँ,
टीम इंडिया ने बता दिया कि भैया ऐसे खोलते हैं वर्ल्ड कप में अपना खाता।
बहुत बढ़िया जी। टीम इंडिया ने अपना बढ़िया खाता तो खोल ही दिया था, जैसे हम इस इस शो का अभी फिलहाल खाता खोल रहे हैं।
तो भाई हम्म
Khiladi X dot com presents the cricket show. और बाकी अभी एक है टीम ऐसी जिसको अपना खाता खोलना है। मैच चल रहा था नेदरलैंड्स वर्सेस न्यूजीलैंड और सिंपल सीधी सी बात यह है कि ब्रेकिंग न्यूज इस टाइम पे ये चल रही है कि न्यूजीलैंड ने नेदरलैंड्स को ब्रेक कर दिया है, तोड़ दिया है।
हम्म ओए होए होए, ब्रेक कर दिया, तोड़ दिया।
वर्ड प्ले देख रहे हो, है?
हाँ जी हाँ हाँ नहीं,
बस वो क्रिकेट प्ले अपना नहीं कर पाए, लेकिन न्यूजीलैंड जीत गया है नेदरलैंड्स को निन्यानवे रनों से करारी हार दी है। मिचेल सैंटनर ने पांच विकेट लिए हैं, पंजा मारा है मैं तो कहूंगा। न्यूजीलैंड ने 323 रनों का लक्ष्य यानी कि टारगेट दिया था और नेदरलैंड्स मात्र 223 रन ही बना पाई और ऑल आउट हो गई।
ऑल आउट जी।
वैसे जी नेदरलैंड्स का जो स्कोर रहा, मुझे लग नहीं रहा था कि इतना भी बना जाएंगे। न्यूजीलैंड की जिस तरीके से चल रही है बैटिंग, मतलब सच में, और बॉलिंग भी, मैं तो कहूंगा सैंटनर भी अपना जो अपना लेकर आए ना जलवा, मैं तो कह रहा हूं कि ये जो अपना सैंटनर लेकर आए हैं ये बड़ी मतलब टाइम पर लेकर आए हैं, एकदम प्रॉपर मोमेंट पे।
हम्म जलवा, आ जल हम्म बिल्कुल भाई, मतलब ऐसा बिल्कुल पतला सा लड़का है लेकिन ऐसे लंबे लंबे छक्के मारता है भैया ऐसे।
यार हमारे जैसे तो खेलते भी नहीं है ना।
<laughs> यार हमको तो पहले से बाहर कर देते हैं, हमको गली क्रिकेट में सिलेक्ट नहीं करते यार बंदे, न्यूजीलैंड में क्या सिलेक्ट करेंगे। लेकिन भाई वहां पे अगर आप न्यूजीलैंड को देखो तो भैया वहां पे डेवॉन कॉनवे शुरुआत की बढ़िया, बत्तीस रन मारे चालीस बॉलों के अंदर, पांच चौके थे, एक छक्का था इस पारी में, अस्सी का स्ट्राइक रेट था, तो एक शुरुआत देने की कोशिश जरूर करी थी। लेकिन वहीं पे अपने will young हम्म
Will young जो आए उन्होंने भी 70 रन बनाए, बहुत बढ़िया शुरुआत दी। 80 बॉलों पर उन्होंने 70 बनाए, 87.5 का स्ट्राइक रेट रहा, 7 फोर्स थे और 2 सिक्सेस थे। एक तो आजकल ना 87.5 स्ट्राइक रेट भी देखते हो ना, आपको लगता है यार बड़ा कम सा रह गया है, टी ट्वेंटी ने आते बिगाड़ दिए।
कम लगता है सही में। रचिन रविंद्र भाई, रचिन रविंद्र यार ये पिछले मैच के हीरो थे, इक्यावन रन इस बार भी जड़े हैं भाई इस बंदे ने, इक्यावन ही बॉल पे सौ का स्ट्राइक रेट, ये ले आए ट्रिपल डिजिट में, तीन चौके एक छक्का था।
बहुत बहुत बढ़िया। स्टैटिस्टिशियंस को बिल्कुल परेशान नहीं करना, 100 के हिसाब से खेलेंगे।
हाँ बिल्कुल सौ भैया। डेरल मिचेल है उसके बाद आए, अड़तालीस रन इन्होंने भी जड़े, सैंतालीस बॉलों के अंदर पांच चौके दो छक्के थे इनकी पारी में, एक सौ दो। भाई देखो स्ट्राइक रेट इंप्रूव हुए जा रहे हैं न्यूजीलैंड का धीरे।
नहीं, यही यही गेम है, ये टीम जो है ना अपना इंप्रूवमेंट करे जा रही है। टॉम लैथम ने भी 53 रन्स बनाए 46 बॉल्स पे, 115.2 का स्ट्राइक रेट रहा, 6 चौके एक छक्का। और बाद में अगर आप देखोगे man of the moment Mitchell Santner 36 run बनाए भाई ने और 17 बॉलों पे 211 पॉइंट सात छह का जो स्ट्राइक रेट रहा, और इसीलिए मैं कह रहा था भाई साहब यही यही गेम है, और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये जिस तरीके से खेल रहे हैं ना, ये अपना जो पीक है न्यूजीलैंड, ये बहुत सही टाइम पे लेके आ रहे हैं।
ओए होए होए शू गया इनका स्ट्राइक रेट, कह रहा अस्सी, सतासी, नब्बे, सौ, एक सौ पंद्रह, दो सौ ग्यारह। हाँ
और सेंटनर ऐसा लग रहा है कि जैसे इनको इंडिया के पीछे अचानक से रास आने लग गई हैं।
ये कह रहा है ये यही तो मेरे जीवन में कमी रह रही थी, अच्छा ऐसे थोड़ी स्पिन वाली पीछे लेके आओ, मैं विकेटें निकालता हूं पांच।
हाँ, क्योंकि यार लेकिन साफ सीधी सी बात यह भी है कि जिस तरीके से वो अपनी बॉलिंग भी कर रहे थे, पहले भी आए थे यहाँ पे इंडिया में, पहले भी खेलने आए थे, लेकिन उतनी बड़े धाक नहीं छोड़ पाए।
हम्म
बाकी नीदरलैंड्स की जो बॉलिंग अगर आप देखोगे, आर्यन दत्त, ये इंडियन है क्या?
अरे वाह, नहीं नहीं
<laughs> मतलब 10 ओवर में दो विकेटें ली इन्होंने, बासठ रन दिए, 6.2 का इकोनॉमी रेट रहा, मतलब महंगे ही साबित हुए हैं। और बड़े सारे आपको देसी चेहरे देखने को मिल जाते हैं जब भी ऐसी कोई आप टीम देखते हो।
हम्म विक्रमजीत सिंह जी दिखते हैं,
विक्रमजीत सिंह भी आपको बैटिंग में इनकी देखने को मिलते हैं, ओपनिंग करते हैं। बाकी नेदरलैंड्स के लिए अगर आप देखोगे, पॉल वैन मीकरन अगर आप देखोगे, नौ ओवर के अंदर दो विकेट इन्होंने लिए, अट्ठावन रन दिए, साढ़े छह से ऊपर का इकोनॉमी रेट, तो ये भी अच्छी तरीके से रन देकर गए हैं।
बढ़िया।
न्यूजीलैंड लव्स हिम।
हाँ न्यूजीलैंड ने कहा भाई मजेदार, ये ये तुम अच्छा कर रहे हो। पिछला मैच भी भाई इंग्लैंड को जो निस्ता नाबूद कर दिया था इन्होंने, ओहो एक ही विकेट के नुकसान पे भाई ये ये
आय हाय हाय हाय। नहीं, अगर सच में अगर हम ये बात करें कि इंग्लैंड के तो जो हाल बनाया था, जो हर कोई फेवरेट बन के चल रही थी ये टीम, और उस टाइम पे न्यूजीलैंड अचानक से आती है, कोई बंदा, कोई एक्सपर्ट जितने भी थे, कोई ये कह ही नहीं रहा था कि न्यूजीलैंड टॉप चार में आ सकती है।
हम्म
अब हर बंदा कह रहा है कि न्यूजीलैंड का तो भैया टॉप चार में आना तय है।
कोई भी बंदा नहीं
वही नेदरलैंड्स की तरफ से कॉलिन एकरमैन सबसे सफल वहां पे रहे, बैटर रहे। और अगर आपको बैटिंग कार्ड दिखाते हैं, सबसे पहले तो आपको न्यूजीलैंड का बैटिंग कार्ड दिखा देते हैं।
न्यूजीलैंड का
डिवॉन कॉनवे बत्तीस रन, Will Young सत्तर, रचिन रविंद्र इक्यावन, डैरिल मिचेल अड़तालीस, टॉम लैथम तिरपन, ग्लेन फिलिप्स जो है चार और मार्क चैपमैन पांच, मिचेल सैंटनर छत्तीस और मैट हेनरी दस। इन्होंने भी वैसे अगर आप देखो चार बॉल पे दस बनाए हैं तो ढाई सौ का हिसाब तो इनका भी बन गया पूरा।
भाई बिल्कुल यार सही में।
नेदरलैंड्स की बैटिंग अगर आप देखोगे तो कॉलिन एकरमैन उनहत्तर रन बनाकर इनके लिए बेस्ट बैटर रहे, तिहत्तर बॉलों में इन्होंने बनाई है, पांच चौके लगाए, एक भी छक्का नहीं, 94.52 का इनका स्ट्राइक रेट रहा। तो भैया कोशिश तो करी इन्होंने।
पूरी पूरी
नेदरलैंड्स ऑफिशियली अभी वो टीम है जो अभी जो कहते हैं ना कि दिल जीत जाती है और आपका दिमाग जीत जाती है, नहीं नहीं सिंगर वाला नहीं कह रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं दिल जीत जाती है, अभी वैसे वाली टीम है ये।
हम्म दिलजीत, अच्छा दिल दिल जीत लिया, ओहो।
आप कब तक बांग्लादेश को ये कहते रहोगे कि ये दिल जीते जा रहे हैं, दिल जीते जा रहे हैं। लेकिन एक प्लेयर और था जिसने आज सबका दिल जीत लिया, और वो है इस मैच के सबसे बड़े खिलाड़ी।
हम्म
क्या लगता है सबसे बड़ा खिलाड़ी कौन है?
सबसे बड़ा खिलाड़ी भाई वही है यार, मतलब जिनकी अभी हम इतनी देर से बात कर रहे हैं न्यूजीलैंड में, पावर्ड बाय ये भाई खिलाड़ी एक्स डॉट कॉम है, और सबसे बड़े खिलाड़ी the one and only Mitchell Santner भाई, मतलब आके इन्होंने
भाई साहब ऑलराउंडर, मतलब वो जो लिखा होता है ना नाम के आगे कि ऑलराउंडर है बंदा, आज बंदे ने बताया कि ऑलराउंड परफॉर्मेंस कैसे की जाती है।
असल में होती क्या है भैया, मतलब
एग्जैक्टली छत्तीस रन बनाए सत्रह बॉलों में, चार चौके, तीन चौके लगे और दो छक्के लगे, पांच विकेटें साथ साथ निकाल दी। बहुत ही बढ़िया मतलब हो गया था।
बिल्कुल
और पांच विकेट, मैं तो ये भी कहूंगा कि पिछली बार इन्होंने जो दो विकेट निकाले थे इंग्लैंड के खिलाफ, और इस बार इन्होंने पांच विकेट निकाले हैं।
हम्म
आप अगर इनका पुराना रिकॉर्ड आके देखोगे ना तो मिचेल सैंटनर ने इंडिया में लगभग तेईस के जनवरी 2023 में जब इंडिया का उनका जब था, तब उस टाइम पे उन्होंने तीन मैचों में मेरे ख्याल दो विकेट लिए थे।
जनवरी 2023 जी।
और उससे ठीक पहले पाकिस्तान में एक उनका हुआ था, एक टूर हुआ था, वहां पर उन्होंने तीन मैचों में एक ही विकेट लिया था।
पाकिस्तान के खिलाफ।
तो ये जो पीक कर रहे हैं ना अचानक से इंडिया की पिचें जो उनको रास आने लग गई हैं, मैं तो कह रहा हूं कि मजा ही आ गया।
हम्म। आहा। लेकिन भाई मतलब सैंटनर की बात तो माननी पड़ेगी, नौ ही मैच खेले हैं इस बार इस साल के अंदर। ओडीआई की अगर बात करें 231 रन भी मारे हैं, 11 विकेटें भी लिया और इनकी बेस्ट फिगर 59 रन देके पांच विकेट रही है भाई।
वाह,
तो भाई सैंटनर से तो बच के रहना पड़ेगा इंडिया को, हमारा तो यही मानना है यार। लेकिन चेन्नई में टीम इंडिया के ओपनर्स ने निराश कर दिया था भाई।
आ, ये मतलब इंडिया के बारे में आप बात कर रहे हो?
ऐसे में हाँ इंडिया के ओपनर्स थे भैया जो टॉप टॉप अपने थे अपने, चाहे रेगुलर ओपनर जो शुभमन गिल है उनकी भाई फिटनेस पे सबकी नजर है क्योंकि डेंगू से उनको जो है वो लड़ना पड़ रहा है।
ओहो हो, करेक्ट।
फिलहाल शुभमन पर जो अपडेट आया है वो उनके फैंस को निराश करने वाला है भैया थोड़ा सा तो यार, मतलब शुभमन भाई ऐसे कैसे?
हाय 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 हाय, ये तो गलत हो गया। शुभमन भाई यार, मेरे को तो उस पर भी मजा आ रहा था कि शुभमन गिल के लिए जब उनको डेंगू हो गया था तो उसके बाद उनको कह रहे थे कि भाई नहीं हो पाएगा, मतलब जल्दी हो सकता है अभी भी आ जाए, ये कंफ्यूजन मचा रखी थी
हम्म हम्म सही में। और अफगानिस्तान के खिलाफ भी नहीं खेलने वाले हैं यार शुभमन गिल, ये तो बहुत दुखद बात है। और टीम के साथ जो है वो दिल्ली भी नहीं गए शुभमन गिल, चेन्नई से दिल्ली भी ट्रैवल नहीं किया और शुभमन अभी चेन्नई में ही रुके हुए हैं। गिल की निगरानी मेडिकल टीम कर रही है और डेंगू की वजह से चेन्नई में भी टीम से बाहर थे यार। और ईशान किशन को इनके बदले मौका जरूर मिला था उसको, लेकिन वो भाई बिल्कुल एक परसेंट भी इनकैश नहीं कर पाए। पहली बॉल पे कौन आउट होता है?
यार एनकैश। लेकिन शुभमन गिल भी जो है अभी फिलहाल चेन्नई ही रुके हुए हैं और मेरे ख्याल से ज्यादा अगर वो परेशानी ना लें अपनी ट्रैवल वगैरह की, वही बेहतर रहेगा। उनकी मेडिकल टीम जो निगरानी कर रही है अच्छे से कर लो।
सही में यार,
हमें शुभमन गिल पाकिस्तान के खिलाफ चाहिए।
बिल्कुल भाई।
मतलब आप ये कह रहे थे जब वो उनको बिल्कुल पहले मैच से पहले पहले अगर उनको डेंगू हो गया था और कह रहे थे अभी हम बताएंगे, अभी बताएंगे शुभमन ठीक है नहीं है, सबको पता है डेंगू के बाद इतनी जल्दी बंदा ठीक नहीं होता है।
अच्छा जी हाँ, अभी जी हाँ यार, मतलब मेरे को हुआ था भाई एक बार डेंगू, ऐसा ऐसा रोना निकल जाता है ना यार बंदा।
आय हाय हाय,
और लेकिन भाई शुभमन गिल की अगर हम बात करें, 35 मैच खेल चुके हैं भाई, 1917 रन है हाईएस्ट 208 का और छियासठ की एवरेज भाई।
वाह
भाई इसलिए
भाई बहुत ही बढ़िया, मतलब उसके हिसाब से शुभमन गिल जो है, और अगर ये पाकिस्तान के खिलाफ आ जाते हैं तो मैं तो कहूंगा कि पाकिस्तान को डरना चाहिए।
डरन।
लेकिन फिलहाल पाकिस्तान थोड़ा निश्चिंत भी बैठा होगा, मैच आगे है, I know पहले अफगानिस्तान से मैच होने वाला है, लेकिन फिर भी सारे लोग चाह रहे हैं कि टाइम से अगर शुभमन गिल ठीक हो जाए तो भैया मजा सा आ जाए, लेकिन उसके बाद फिर पेच वही फंसेगा।
हम्म हाँ।
श्रेयस अय्यर पिछले मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, श्रेयस अय्यर भी एकदम डक पे गए, ईशान किशन भी डक पे गए, तो कौन आके खेलेगा?
शून्य। और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भाई मतलब बिल्कुल सरेंडर कर दिया यार आके, चाहे वो रोहित शर्मा हो, चाहे वो अपने ईशान किशन हो, चाहे वो अपने ये हो श्रेयस अय्यर, भाई आके मतलब चलो रोहित शर्मा क्या तो खैर फिर एलबीडब्ल्यू हुआ, बाकी भाई वहां पे ईशान किशन ऐसा शॉट ले खेल रहे हैं यार, वो बाहर जा रही है उसको जबरदस्ती टच कर रहे हैं, नहीं जरूरत थी।
हाँ। सो सॉरी यार, थोड़ा सा नहीं, उसके लिए बहुत प्यारी एक टर्म बोलते हैं कमेंटेटर्स ना आके, वो कहते हैं कि Exuberance of youth.
क्या बोलते हैं? Oh My God, ये
लेकिन ये ये थोड़ा सा ना जब आप देख रहे हो कि वहां पे सामने ऑस्ट्रेलिया है जो रंग बदल जाती है, आप पहले उनसे खेल रहे थे वो उतना बढ़िया आपको नहीं दिख रही होगी।
हम्म
दो एक से आप ओडीआई सीरीज जीत के आए ऑस्ट्रेलिया से, लेकिन जैसे ही आईसीसी का कोई टूर्नामेंट आता है ऑस्ट्रेलिया अपने रंग बदल लेता है।
हम्म हाँ भाई।
नहीं नहीं रहती उनकी पीली जर्सी है, लेकिन वैसे बदल जाते हैं वो।
हम्म
उनकी जैसे कोई एमसीबी लगी हो अचानक से ऊपर कर दी और पावर अप हो गए।
हम भी तो बदल गए ना भाई, हम भी तो बदल गए यार। वहां पे स्पिनर से मतलब स्पिन फ्रेंडली पिच थी, सब लोग सोच रहे भाई स्पिनर से विकेट जाएगी, स्पिनर से विकेट जाएगी।
हाँ
हमने कहा नहीं, हम भी बताते हैं, हम अलग कर सकते हैं, हम पेसर को विकेट दे देंगे भैया। हमको तो स्विंग समझ ही नहीं आती है, कहां से अंदर घुसती है और कहां से विकेटों पे जाती है, हमें नहीं समझ आता।
यार, लेकिन नई बॉल मतलब ये एक्चुअली कंसर्न था अगर, क्योंकि आप ईशान किशन का भी रिकॉर्ड देखते हो 26 मैच में आठ सौ छियासी रन है, 200 ये भी बना चुके हैं, 210 का हाईएस्ट है, बयालीस पॉइंट एक नौ का इनका एवरेज है। ओपनिंग टीम इंडिया के लिए उन्होंने करनी थी, बैकअप ओपनर तब से कहा जा रहा था, किसी को नहीं पता था कि शुभमन गिल लास्ट मोमेंट पे आ, मतलब बीमार हो जाएंगे। ईशान किशन अब अगर आए हैं तो उनको थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबल अपनी जो है अपनी बैटिंग वो दिखानी पड़ेगी। अगर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे तो भैया फिर बाद में कहीं ये ना हो जाए कि आप फिर से केएल राहुल को एक्सपेरिमेंट करके टॉप में ले आओ और उनकी बैटिंग का थोड़ा इधर उधर कुछ हो जाए।
हाँ। ओह नहीं नहीं,
हम बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि इस टाइम पे केएल राहुल जैसे किसी मतलब कमाल कमाल लाजवाब जो बैट्समैन है, हाँ तो उनकी बैटिंग से कोई रिस्क नहीं लेना है।
कमाल लगे, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का बाबा
लेकिन टीम इंडिया के साथ मतलब एक तो टॉप थ्री का तो जो डिबैकल हुआ सो हुआ, उसके साथ में एक ये भी था, हर कोई ये कह रहा था कि अगर विराट कोहली की वो कैच अगर मिचेल मार्श कर जाते तो क्या ये मैच इंडिया जीत पाते, मतलब वो वाला हिसाब हो जाता।
जी। हम्म भाई मतलब अटक जाता है यार, लेकिन भाई वहां पे पूरा उन्होंने किया यार, मतलब कैच छोड़ी, पूरा साहस दिखाया।
एक बार ही वो हुआ, एक बार ही वो हुआ, उसके बाद तो लेकिन बहुत बढ़िया हो गया था।
हाँ भाई, और चेन्नई में और मतलब इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ छह विकेट से जीत तो भाई दर्ज की, लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया था जब सिर्फ 200 रनों के लक्ष्य को हासिल करने के लिए उतरे भारत के जो ओपनर्स थे उनको भाई इतना घटिया प्रदर्शन था और शर्मनाक हार का भाई खतरा मंडराने लग गया था, दो पर तीन आउट हो गए थे।
वाह, हम्म, हाय हाय हाय
लेकिन भाई विराट और केएल राहुल ने टीम को भाई जो बढ़िया जीत दिलवाई है।
बाय गॉड,
पर इस मैच में भाई कौन सी बड़ी बातें निकलकर सामने आई है उन पर भाई एक नजर डाल लेते हैं। आप आप भी नजर डाले भाई हमारे साथ कि भाई भारतीय जो स्पिनर्स थे वो उन्होंने खुद को भाई साबित कर दिया है बढ़िया तरीके से।
बिल्कुल absolutely.
middle order
Middle order, middle order का प्रदर्शन जो था बहुत बढ़िया रहा। जब भी प्रेशर आया फील्डर्स ने चेन्नई के अंदर अच्छा प्रदर्शन किया, बढ़िया परफॉर्मेंस रही और कप्तान के तौर पर रोहित के फैसले जो रहे बहुत सही रहे। शोएब भाई ने भी तारीफ करी थी। टॉप ऑर्डर का बिखरना सबसे बड़ी चिंता, मतलब ये जो थी, ये टॉप ऑर्डर जो है अगर ये क्लिक कर जाता, मैं तो कह रहा हूं कि मिडिल ऑर्डर तक शायद आता ही नहीं।
हम्म जेन्युइन दिक्कत है। हम्म बात ही नहीं आती, केएल राहुल की बैटिंग ही नहीं आती।
200 रन थे।
और भाई वहां पे मेरे को तो तकलीफ हो रही है हार्दिक पांड्या से भाई।
हाँ
<laughs> ये हार्दिक पांड्या को क्या क्या परेशानी है यार।
यार, ये ये ना एक दिक्कत है, मतलब आपने अगर थोड़े दिन पहले उनको वेस्ट इंडीज में देखा होगा तो ये तिलक वर्मा के साथ हुआ था।
हाँ <laughs>
तो अभी मेरे को पता नहीं क्या ऐसे कोई कह रहा था, मैं श्योर नहीं हूं इस बारे में, कि तिलक वर्मा ने कॉल करा था केएल राहुल को क्या भाई दिस टू शैल पास।
लो यार। हम्म <laughs>
अगर आप इसका रेफरेंस नहीं समझे हो तो भाई मैं आपको बता देता हूं कि ये तिलक वर्मा के साथ हुआ था, 50 उनकी होने वाली थी, बढ़िया 50 हो जाती, लेकिन उस टाइम पे हार्दिक भाई ने कहा आराम से खेलो, 50 करना है, मैच पूरा करना है।
हम्म।
भाई ने खुद छक्के मार मार मैच जिता दिया, खत्म करा भाई 49 पे स्टैंडर्ड।
और वो और वो कुछ कह भी नहीं सकता, सामने कैप्टन थे भाई उस टाइम, उस टाइम पे कैप्टन थे भाई हार्दिक पांड्या, उन्होंने कहा भाई मैं करूं तो करूं क्या, ठीक है हम ऐसे ही खुश रह लेंगे।
कप्तान साहब। और इस टाइम और केएल राहुल के साथ भी अब यही हो गया भाई।
हम्म
अभी लग रहा था कि भाई या तो कोई एक बंदा मतलब अपनी वो सेंचुरी कर लेगा। विराट कोहली और केएल राहुल के बीच में एक सौ पैंसठ रनों की पार्टनरशिप जमी थी और उस टाइम पे लग रहा था कि यार कोई एक बंदा तो एटलीस्ट सेंचुरी करके जाएगा।
हम्म
और जब विराट भाई आउट हुए उसके बाद लगा कि भाई अब तो केएल राहुल कर ही लेंगे।
लेकिन नहीं।
हार्दिक पांड्या लेकिन आए, बॉलें बहुत पड़ी हुई थी, टारगेट बिल्कुल नजदीक आ चुका था।
हम्म
उस टाइम पे सिंगल डबल आप लेके स्ट्राइक दे सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। हमने देखा है भाई विराट कोहली के लिए, नहीं वही मैं कह रहा हूं, विराट कोहली के लिए जब धोनी ने ऐसे आके डिफेंस कर दिया ना कि भाई कोई बात नहीं चीकू तू पूरा कर,
हाँ विराट कोहली करते हैं, धोनी करते थे यार ये। हम्म तू तू पूरा कर, तू मैच खत्म कर। तो भाई पांड्या का तो भाई सिंपल रूल है, किसी का माइलस्टोन खराब करना है मुझे बहुत अच्छे से आता है, मैं एक्सपर्ट हूं इस चीज के अंदर। लेकिन चलिए अब अब आपको जो है वो हम दिखा देते हैं कि भाई भारत के ओपनर्स के प्रदर्शन और बैटर्स की निराशाजनक प्रदर्शन पर पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर हमारे अपने शोएब अख्तर ने क्या कहा।
आहा। हमारे अपने <laughs> ये भी ठीक है, ठीक है जी।
हमारे अपने ही हमारे रो, रोज आ रहे हैं भाई हमारे पास। <laughs> तो दिखाते हैं भाई आपको
ये अनएक्सपेक्टेड था। आ, मुझे नहीं लगता था ना आप सोच सकते थे कि फास्ट बॉलर आके यहाँ पे विकेट ले जाएगा, लेकिन मेरा ये आइडिया हमेशा होता है कि नया बॉल हो, जब भी हो, शाम को किसी वक्त भी हो, बॉल सेम जरूर होगा। तो अनएक्सपेक्टेड था, लेकिन इस तरह विकेटें गिर जाना आ, मुझे लगा कि यार अब अब काम खराब है। तो लेकिन ये है कि मुझे ये था कि यार दोनों बड़े ही मजे हुए खिलाड़ी हैं ना, बड़े तजर्बाकार खिलाड़ी हैं, विराट और केएल समझदार खिलाड़ी हैं। हालांकि विराट फिर चला गए, अगर आप देखें विराट चला गए, आउट हो गए थे वो, तो मार्श भैया हमारे काम आ गए कि, लेकिन केएल राहुल ने कोई ऐसी गलती नहीं की। हालांकि उसको बॉल ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाता रहा, लेकिन उसने बड़े जबरदस्त तरीके से उसने जैम्पा को जो धोया ना, वहीं से मैच उसने खत्म कर दिया था। अब ऊपर से आ गया ड्यू फैक्टर, स्पिन होना नहीं था, अब बॉल बल्ले पे ठक करके लग रही है, तो उन्होंने कहा भाई साहब आपकी खैर नहीं आज, तो फिर उसके बाद खैर नहीं होनी थी। तो I think जब विराट और केएल सेटल हो गए ना, तब उस गेम वाज ओवर।
यार ये चांसलेस जो बैटिंग है ना, मतलब केएल राहुल की समझ में नहीं आ रहा था कि इतना फ्लुएंट आदमी, इतना फ्लुएंट, ये बंदा अभी आउट ऑफ फॉर्म था, लग ही नहीं रहा था कि भाई ये वही दो चार महीने पुराने वाले केएल राहुल है जो मतलब एक बॉल टच करते हुए भी डर लग रहा था, होता था, ऐसा लग रहा होता था।
विराट। हम्म सही में यार, सही में भाई, मतलब केएल राहुल जब एशिया कप शुरू होने वाला था और केएल राहुल अपनी इंजरी से वापस आ रहे थे, तब सबको ये लग रहा था कि चलो ईशान किशन तो हम मिडल ऑर्डर में देख ही रहे हैं, केएल राहुल को देख लेते हैं पाकिस्तान के मैच में डालना है या नहीं डालना है।
हम्म
वहां पे आके उन्होंने भाई बंदे ने तगड़ी सेंचुरी मारी और भाई केएल राहुल ने भाई कारनामा कर दिया, सत्तानवे रन मारे कल, नॉट आउट गए, सेंचुरी नहीं मार पाए, बैठ गए जमीन पे।
एब्सोल्युटली
115 बॉलें जरूर ली, लेकिन आठ चौके, हाँ आठ चौके और दो छक्के, चौरासी का स्ट्राइक रेट रहा और इतने की ही जरूरत थी, इससे ज्यादा की जरूरत भी नहीं थी।
परेशान दिख रहे थे उस टाइम पे।
तो केएल राहुल ने तो भाई बिल्कुल शानदार जो परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन भाई किंग कोहली ने भी भाई जहां मैटर बड़े होते हैं किंग, बिल्कुल भाई पचासी रन की पारी खेली, 116 रन, 116 नहीं पचास, 116 बॉल।
वहां किंग कोहली खड़े होते हैं, बॉल बॉल पिचासी रन, हाँ करेक्ट।
मैं भाई किंग कोहली में ना मैं इधर उधर हो जाता हूँ थोड़ा।
पसंद भी तो बहुत है
<laughs> और छह चौके इनकी पारी में रहे, और तो मतलब भाई अस्सी नब्बे अस्सी नब्बे का स्ट्राइक रेट रखा।
भाई। उन्होंने कहा था ना आपस में कि जब बता रहे थे केएल राहुल भी कि भाई हमारी आपस में ऐसी बात हुई थी कि सिंगल डबल निकालते रहो, टेस्ट क्रिकेट की तरह खेलो, देखते हैं आगे क्या होता है।
हम्म हम्म
कहते जीत ही गए, देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, जीत गए हम तो।
अच्छा। <laughs> भाई सही में यार, मतलब
और कल बड़ी तारीफ करी थी एक्चुअली हमारे मतलब खिलाड़ी X dot com the cricket show के ऊपर आकाश चोपड़ा जी ने भी और शोएब भाई ने भी, मतलब क्या कमाल तारीफ इन्होंने करी थी। और केएल राहुल जैसे हम नाम ले रहे थे, आकाश भाई तो ऐसे एकदम चार एकदम से भाई साहब ऐसी स्माइल, मैं तो कह रहा हूं लाइटें बंद कर दो स्टूडियो की, आकाश भाई की स्माइल चमका देगी सिर्फ।
हाँ स्माइल, अरे भाई बिल्कुल कतई चमक रही थी। और यार केएल राहुल के लिए भी ये कितनी बड़ी बात है कि मतलब इतने बड़े बड़े एक्सपर्ट्स भी आके ये कह रहे हैं कि अगर विराट कोहली के साथ जो चेज मास्टर माने जाते हैं उनके साथ आपने एक इतनी बड़ी पारी खेली और उस उस पे उस पारी को लोगों ने भाई इतना ऊपर कर दिया कि भाई ये विराट कोहली से बेटर पारी थी।
हाँ नहीं एब्सोल्युटली। और मेरे ख्याल से वो बेटर पारी शायद हमें इसीलिए देखने को मिल पाई कि भाई जो ओपनिंग थी वो अच्छी नहीं थी रोहित शर्मा के लिए।
हम्म आय हाय
लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं जिस तरीके से एलबीडब्ल्यू उनको दिया गया, एक तो पहला कप्तानों ने अपना रूल बना रखा है कि भाई ये तो हमें मिला हुआ है, जीरो रन पे आउट हुए वो अनफॉर्चुनेट था, छह बॉल उन्होंने खेली थी और जिस तरीके से वो डीआरएस भी उन्होंने लिया, उसके बाद उनका आया अंपायर्स कॉल, बड़ा दुख हुआ यार देख के।
भाई साहब। हम्म अच्छी जी।
बाकी ईशान किशन ने भी जीरो मतलब जीरो बनाए, गोल्डन डक उनका हो गया है। और जो बाद में श्रेयस अय्यर भी आए उन्होंने भी बहुत ही रैश शॉट खेला और उन्होंने भी डक मतलब वो जो होता है बिल्कुल उसको उन्होंने अपने नाम के आगे लगाया।
हम्म
<laughs> बाकी यार मतलब सिंपल सीधी सी बात यह है कि ये तो बॉल मतलब बैटिंग जो है ये जैसे तैसे टाइम इनका निकल गया, इनका काम पूरा कर दिया मिडिल ऑर्डर ने आके।
हम्म बिल्कुल।
बॉलिंग लेकिन अब जो है मतलब हमारी बॉलिंग भी बहुत इंप्रेसिव थी।
हम्म
अच्छी चीज ये थी कि अश्विन वहां पे रिटर्न कर रहे थे, अश्विन ने विकेट एक ही लिया, इकोनॉमिकल रहे, बहुत लोगों को उम्मीदें थी। अब दिक्कत एक ये भी है कि आगे जो अगला मैच है वो दिल्ली में होने वाला है।
बिल्कुल यार।
अब दिल्ली के अंदर जिस तरीके से हमने देखा था कि साढ़े चार सौ रन नहीं सवा चार सौ रन साउथ अफ्रीका ने जो बनाए थे, चार सौ उनतीस के आसपास कुछ बनाए थे एब्सोल्युटली।
सवा साउथ अफ्रीका टारगेट दिया था चार सौ उनतीस का।
और जो उन्होंने रन बना दिया था, अब सबको लग रहा है कि भाई यहाँ पे स्पिनर उतारना सही रहेगा कि नहीं रहेगा, कि जड्डू भाई तो यहाँ पे आपको टीम की टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन में आपको देखने को मिलेंगे ही, और साथ ही साथ आपको देखने को मिलेंगे कुलदीप यादव।
बिल्कुल मिलेंगे, वो तो डन है जी।
इनको ये सबसे अटैकिंग, आकाश भाई ने तो ये भी कह दिया था हमारे शो पे कि ये इस टाइम पे ओडीआई फॉर्मेट अगर आप लगा लो तो best bowler in the world, मतलब ओडीआईज के अंदर spinner best in the world है, तो आप ऐसे में कुलदीप को ड्रॉप नहीं कर पाओगे, सिंपल सीधी सी बात है।
हम्म ODI स्पिनर। हम्म।
अब यहां पे बात आती है अश्विन, क्या अश्विन, अरे मेरे को देखो किसको पसंद नहीं है यार, आप देखो तो सही एक बार भाई उनको अब अश्विन को वहां पे आप रखोगे या नहीं रखोगे।
ओए होए अन्ना बड़े पसंद है भाई इस बंदे को ना अश्विन। <laughs>
बाकी दिल्ली में रोहित शर्मा ऑस्ट्रेलिया को हराने वाली प्लेइंग 11 के साथ उतरेगी या फिर बॉलिंग लाइन में कोई बड़ा चेंज आएगा, ये सुनते हैं। फॉर्मर क्रिकेटर शोएब अख्तर के जो कहा हमारे लिए, आ, हमारे शो पे ही कहा, उनको आपको सुनाते हैं जरा सा कि क्या कहा था
Gonna be a better choice. मुझे नहीं लगता ये चेंज करेंगे। रोहित शर्मा एक ही पैटर्न पे चलने वाले इंसान है, आ, लेकिन ये विकेट था आज अश्विन का वैसे, क्योंकि वो खेले भी हैं यहाँ काफी, वहीं के हैं, तो आज उनको मेरा जो है जहां तक अंदाजा है थोड़ा सा दलेरी दिखाते, थोड़ा कप्तान से इजाजत लेते, थोड़ी फ्लाइट करते, टक टक करके तीन चार आउट करते और फिर जगह पक्की करते। लेकिन I agree with आकाश के मोहम्मद शमी आएंगे और खिलाना भी चाहिए। देखें यार, ये अर्ली अक्टूबर है, आप भी पंजाब के इस हिस्से में रहते हैं, हम भी रहते हैं। आ, यहाँ पे ड्यू फैक्टर है, थोड़ी हल्की सी ठंड होना शुरू होगी है दिल्ली में, तो मेरा ये ख्याल है, इस्लामाबाद में तो खैर ठंड पड़ गई है, वो तो मैं नहीं जैकेट नहीं पहन रहा, लेकिन आ, लेकिन ये है कि I think fast bowler it is gonna be crucial अगर आपने सेकंड बॉलिंग करनी है तो।
भाई। ले,
भाई शोएब भाई बोल रहे हैं दिल्ली में ठंड पड़ने, कहाँ ठंड पड़ रही है यहाँ, पसीने पसीने हो रहे हैं, दिल्ली में कौन सी ठंड है?
भाई लेकिन लेकिन एक बात देखिए, मतलब खिलाड़ी X dot com the cricket show के ऊपर आकर शोएब भाई जितने फनी होते हैं, मैंने इनको इधर उधर कहीं नहीं देखा किसी, वहां तो सीरियस है <laughs> वहां पे कतई सीरियस है।
हम्म अपने यूट्यूब चैनल पे भी नहीं है इतने फनी। हाँ। <laughs> लेकिन ये मुझे लग रहा है जान के नहीं आ रहे हैं भाई दिल्ली, इनको पता है यहाँ पे गर्मी है, इस्लामाबाद में इनके वहां ठंड पड़ रही है, मैंने कहा मैं बैठूंगा बढ़िया ठंड में।
लेकिन पाकि, पाकिस्तान और क्रिकेट से जुड़ी हुई एक थोड़ी सी, मतलब ग्राउंड से जरा सा बाहर अगर निकलोगे तो एक खबर और भी है कि पाकिस्तानी टीवी प्रेजेंटर जैनब अब्बास पाकिस्तान वापस लौट गई है और दुबई के रास्ते वो वापस पाकिस्तान चली गई हैं। उनके उनके यहाँ पे आई हुई थी वो वर्ल्ड कप कवर करने के लिए। बाकी जैनब पर हिंदू विरोधी पोस्ट का आरोप लगा है, शायद उनके कोई पुराने पोस्ट थे जिसकी वजह से वकील विनीत जिंदल ने दर्ज करा दी थी शिकायत, साइबर कंप्लेंट उन्होंने दर्ज करा दी थी और इस वजह से जैनब को वापस जाना पड़ा। हालांकि उनकी तरफ से अभी आ नहीं रहा है कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है और किस लिए वो वापस गई हैं। जैनब के जाने पर Zee News ने आईसीसी से बात भी की थी और आईसीसी का बयान यह है कि निजी कारणों से पाकिस्तान लौटी हैं जैनब अब्बास। तो एग्जैक्टली हाँ, मतलब पर्सनल रीजन है, तो एग्जैक्टली बहुत ज्यादा उन्होंने कुछ और बताया भी नहीं।
पर्सनल रीजंस, पर्सनल रीजंस है हाँ भाई, और हम और हम हिंदू विरोधी के बारे में तो ज्यादा हम सुन भी नहीं सकते ना यार, हमको अलाउड नहीं है।
नहीं, मैं तो ये कह रहा हूं कि भाई थोड़ा सा पॉलिटिकल है ये, हम स्पोर्ट्स पे थोड़ा सा रहते हैं, हम हम हमारा शो आप देखते हो, यहाँ पे फन है, यहाँ पे एक्साइटमेंट है।
हाँ, और हम तो फन करते हैं जी, हम क्या बोले।
वर्ल्ड कप के एक्साइटमेंट में आप ये बिल्कुल भी मत भूल जाना कि यहां पे जितनी भी और चीजें होने वाली हैं आपके लिए स्पेशल आपके लिए होने वाली है कि Zee News पर चल रहा है सबसे बड़ा क्विज जो उड़ा देगा दिमाग का फ्यूज, क्योंकि क्विज जीतने वालों को मिलेगा family trip on Cordelia cruise. तो अब वक्त हो गया है यह बताने का कि किसने जीती है कॉर्डेलिया क्रूज ट्रिप। हमने पहला सवाल पूछा था, क्रिकेट विश्व कप का पहला खिताब भारत ने कब जीता था? आपके ऑप्शन थे ए उन्नीस सौ तिरासी, बी 2007, सी 2011। इसका सही जवाब है ए 1983 और सही जवाब देने वाले विजेता है कोलकाता के सम्राट दास, जिन्होंने जीता है कॉर्डेलिया क्रूज पर फैमिली ट्रिप।
ओए होए
भाई साहब सम्राट भाई छा गए।
भाई वाह भाई सम्राट भाई, ऐश हो गई ऐश आपकी बिल्कुल।
लेकिन आपके पास भी जीतने का मौका है। वर्ल्ड कप के दौरान Zee News पर लगातार क्रिकेट क्विज जारी है। आज का सवाल भी आपके लिए लेकर आ गए हैं। आज का सवाल यह है, 1983 वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में क्रिकेट टीम का रंग क्या था?
की जर्सी का रंग क्या था भाई? ए है ऑप्शन नीला, बी है सफेद और सी है लाल।
नीला, बी सफेद।
तो भाई अपना जवाब एसएमएस करने के लिए टाइप करें Z N space option A B या सी और भेज दीजिए 57575 पर। पर भाई
पर भाई इसमें जीतने वाले को क्या मिलने वाला है?
अरे भैया सवाल तो बहुत बढ़िया है, लेकिन जवाब उससे भी ज्यादा बढ़िया है भाई, क्योंकि आपको पता ही है, हमने बता ही दिया कि कॉर्डेलिया क्रूज है भाई, और उसमें ये देखिए क्या है वो इतना बड़ा प्राइस।
आहा, हमें तो पता ही है।
Every step I take, I feel so free. Just take a bite of serenity. Destination of your dreams. Destination of your dreams. Cordelia.
तो भाई मजा तो आ ही गया, इसीलिए मैं कह रहा हूं जल्दी से भेज दीजिए सही जवाब और कॉर्डेलिया क्रूज ट्रिप पर ले जाइए अपनी फैमिली को जनाब।
ओए होए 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 मजा आ गया भाई, मजा।
देखते रहिए Zee News और खेलते रहिए क्रिकेट का सबसे बड़ा क्विज, यही वाला द क्रिकेट क्विज। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं यार, मतलब बढ़िया चीज है।
हम्म है ना, इतने बड़ा। अब वो सम्राट भाई को आपने देख लिया भाई, कॉर्डेलिया क्रूज पे विद फैमिली ट्रिप मिल गया है। लेकिन The Cricket Show पे आज के लिए बस इतना ही। हमने टीम इंडिया की थोड़ी दिक्कतें भी देख ली और टीम इंडिया की वो जो केएल राहुल और विराट कोहली की जो विराट पारी थी जिससे ऑस्ट्रेलिया को हराया, वो भी हमने देख लिया।
आहा,
तो भाई आप भी कमेंट करके बता सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे और अपने सवाल पूछ सकते हैं, जिसका जवाब हम अपने एक्सपर्ट्स आकाश भाई और शोएब भाई से आपको दिलवाएंगे। हम बिल्कुल ऐसा करते हैं, अगर आप रेगुलरली हमारे साथ जुड़े रहते तो आपको पता रहेगा। लेकिन आज का शो में बस इतना ही। मेरा नाम है प्रशांत कपूर और आप देख रहे हैं Zee News.
मैं हूं अभिषेक मनचंदा, Zee News.